सरकार की पहल, आखिर क्यों आरक्षण पर किया जा रहा है पहल? आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि chhattisgarh में आरक्षण का विवाद जो है सुलझने का नाम नहीं ले रहा है। और आपको बताना चाहता हूं कि ये चीज़ें सभी के द्वारा बोला गया है और गुरुजी ने लगाया CM पर आरक्षण में वाट लगाने का आरोप कि 50% जब आरक्षण हो गया था, 58% आरक्षण को रद्द करने के बाद, उसके बाद जो है chhattisgarh में 50% ही आरक्षण जो है होना चाहिए था, चाहे वो एससी को के 16% मिले, ओबीसी को 14%, एसटी को 20% मिले, इससे कोई मतलब नहीं। 50% अगर आरक्षण होता फिर भी कम से कम हमारे लिए जो है भर्तियां आती, हमारे लिए जो है एक के बाद एक जो है नए नए वैकेंसीज, नए नए रिक्वायरमेंट जो है अपडेट्स निकल कर आते। यही सभी स्टूडेंट का और सभी के द्वारा यही कहना है। और मुख्यमंत्री के द्वारा CM माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा भी बोला गया था कि अनुसूचित जाति के द्वारा जब वर्ष 2012 के बाद जो है 58% आरक्षण हुआ, आदिवासी ने, आदिवासी समाज एसटी ने अपने हक अधिकार के लिए जब आंदोलन किया तो उस समय के तत्कालीन भाजपा सरकार ने जो एसटी का 20% आरक्षण है उनको बढ़ाते हुए 32%, तो 50% आरक्षण को जो है 58% आरक्षण जो है किया था। और एससी को जो 16% आरक्षण मिलता था वो आरक्षण जो है घटकर जो है 12% जो है हो गया। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने कहा है कि अपने वक्तव्य में कि अनुसूचित जाति जो उनको 16% पहले मिलता था उनको जब 12% हुआ तो उन्होंने अपने हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ा और हाई कोर्ट में जो है याचिका दायर किया। हर एक समाज को जो है अपने हक के जो है लड़ाई लड़ना चाहिए, इसमें कोई गलत बात नहीं है। और उन्होंने कहा है कि जो समाज अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ेगा वो समाज पीछे हो जाएगा। तो उन्होंने कहा है कि अनुसूचित जाति का जन जातिगत जनगणना 2011 के अकॉर्डिंग जो है आपका 12%, जिसे हमने बढ़ाकर 13% किया। और अगर इस साल जातिगत जनगणना होता है और इसमें जो है अनुसूचित जाति की अगर जातिगत जनगणना में अगर 16% से ज़्यादा भी आता है, चाहे वो 18 हो या 19%, हम उसे उतना आरक्षण जो है देंगे। तो ये सभी चीज़ें जो है चल रहा है। तो उनका साफ तौर पर यही कहना है कि सभी वर्गों को, चाहे वो एससी हो, चाहे वो एसटी हो, चाहे वो बीसी हो, सभी वर्गों को जो है, सभी कास्ट को जो है समान अधिकार, समान रूप से हक उनका मिलना चाहिए, ताकि chhattisgarh में जितने हो सके वैकेंसीज निकल कर आए, जितने ज़्यादा हो सके जल्द से जल्द जो है भर्ती निकल कर आ सके। क्योंकि जितने ज़्यादा भर्तियाँ होंगी, जितने ज़्यादा अपडेट्स होंगे, जितने ज़्यादा वैकेंसीज होंगे, आप सभी के लिए उतने ही ज़्यादा सफलताएँ आपको मिलेगी, उतनी ही ज़्यादा कामयाबी, उतनी ही ज़्यादा सक्सेस जो है आप लोगों को जो है मिल पाएगा। तो सब कुछ तो हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है, हमारे काम के ऊपर ही डिपेंड करता है, हमारे मेहनत के ऊपर ही डिपेंड करता है, हमारे हार्डवर्क के ऊपर ही डिपेंड करता है।
तो जितना ज़्यादा हो सके तुम्हें मेहनत करना, जितना ज़्यादा हो सके आपको पढ़ाई करना। आप अच्छे से तैयारी करोगे, अगर आप अच्छे से पढ़ाई करोगे तो आपको एक बेहतर, एक बेस्ट रिज़ल्ट जो है डेफिनेटली जो है मिल पाएगा। और ऐसा नहीं है कि आपकी ज़िंदगी नहीं बदलेगा, आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगा। और एक दिन आपका भी वक्त आएगा, एक दिन आपका भी समय ज़रूर आएगा। अभी ये सभी आरक्षण का मामला कहीं ना कहीं कुछ मामला जो है चल रहा है आरक्षण की वजह से, जिस पर भर्तियाँ जो है नहीं हो पा रही। तो इसका मतलब ये नहीं कि आने वाले समय में आप सभी के लिए वैकेंसीज निकल कर नहीं आएंगे, आने वाले समय में आप सभी स्टूडेंट के लिए भर्ती जो है नहीं होगी, ऐसी बात नहीं है। आपको अपना तैयारी बस करते जाना है, नॉन स्टॉप और अनस्टॉपेबल। आपको जो है कभी भी रुकना नहीं है, बस चलते रहना है, बिना ये सोचे कि मुझे इसमें कामयाबी मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। आपको बिना किसी स्वार्थ के जो है, बिना किसी स्वार्थ की पूर्ति के आपको अपना तैयारी करना, आपको अपना प्रिपरेशन जो है करना है। तो जितना हो सके आप अपना प्रिपरेशन कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके आप अपना तैयारी कीजिए। कौन क्या बोलता है, कौन क्या सोचता है, लोगों को ओपिनियन क्या है, लोगों का थॉट प्रोसेस क्या है, इससे आपको कोई मतलब नहीं रखना है। सिर्फ आपको अपना तैयारी जो है करते जाना है। जितना ज़्यादा आप अपना तैयारी करेंगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, उतनी ही ज़्यादा सफलताएँ, उतनी ही ज़्यादा कामयाबियाँ, उतनी ही ज़्यादा प्रसिद्धियाँ जो है आप सभी स्टूडेंट को जो है मिल पाएगा। तो ये तो आने वाले समय की बात रहा। और भूपेश बघेल सरकार युवाओं की सरकार है, गरीबों की सरकार है। उनके द्वारा हर संभव जो है प्रयास किए जाते हैं, जितने जल्दी हो सके अपडेट्स निकल कर आए, जितने जल्दी हो सके भर्तियाँ निकल कर आए, ताकि chhattisgarh के सभी नौजवान, सभी युवकों को उनका हक, उनका अधिकार, उन्हें जॉब मिल सके और वो सभी स्टूडेंट अपनी ज़िंदगी में जो है आगे बढ़ पाएँ। यही उनका साफ तौर पर मैसेज रहता है, कहना रहता है। और सुप्रीम कोर्ट में 1 मई को जो है सुनवाई होने वाला है, जो जून में था, जो जुलाई में था, 18 जुलाई को, वो अब 1 मई को होगा। तो जितने जल्दी फैसला निकल कर आएगा उतने ही जल्दी आप सभी स्टूडेंट को जो है जॉब मिलेगा, उतने ही तेज़ी से आप सभी स्टूडेंट के लिए काम होगा। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए भर्तियां जो है होने वाली हैं, वैकेंसी जो है होने वाली है, update जो है होने वाली हैं। तो आप इन सभी की तैयारी भी जो है अच्छे से कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप तैयारी करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, आप सभी के लिए उतना ही अच्छा होगा। आपको उतने ही ज़्यादा सक्सेस, आपको उतने ही ज़्यादा कामयाबी, आपको उतने ही ज़्यादा प्रसिद्धि जो है मिलने वाला है। सब कुछ जो है आपके ऊपर ही डिपेंड करता है, आपके काम के ऊपर ही डिपेंड करे, आपके मेहनत के ऊपर। तो जितना हो सके आप जो है मेहनत कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके आप जो है तैयारी कीजिए। एक ही बार तैयारी करना होता है, एक ही बार मेहनत करना होता है, बार बार आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
क्योंकि ज़िंदगी बदलने के लिए बार बार आपको मौके भी नहीं मिलेंगे, कुछ ही मौके होते हैं, उसी मौके में आपको अपनी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदलना होता है। तो यदि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, बदलाव लाना चाहते हैं, यदि आपको अपने आप पर बिलीव है, खुद के ऊपर बिलीव है, खुद के ऊपर भरोसा है, डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगा, डेफिनेटली आपको सक्सेस जो है, कामयाबियाँ भी ज़रूर मिलेगा। तो ये बहुत अभी मुश्किल वक्त लग रहा होगा, मुश्किल दौर चल रहा होगा, कोई बात नहीं, ये मुश्किल वक्त, ये मुश्किल दौर भी ख़त्म हो जाएगा, एक दिन आपकी ज़िंदगी में बाहर ज़रूर आएगा। तो बस उस कामयाबी को, शोहरत को, उस नेम फेम पैसा के लिए, उसके लिए, उस सक्सेस के लिए हमें इंतज़ार करना होगा और इंतज़ार करते करते हमें मेहनत करना होगा। इंतज़ार अगर आप में सब्र है, लगन है, मेहनत है, अगर आप इंतज़ार कर सकते हैं तो आपको जो है डेफिनेटली जो है सभी कामयाबी जो है, सभी सफलताएं जो है अवश्य रूप से मिल पाएगी। तो जिसने इंतज़ार करना सीख लिया, जिसने सब्र करना सीख लिया, उन्हें हर एक वो मंजिल, उन्हें हर एक वो कामयाबी, उन्हें हर एक वो सफलताएं, हर एक वो सक्सेस जो है मिल पाएगी, जिस सक्सेस को आप जो है पाना चाहते हैं। तो सक्सेस को पाने के लिए अभी से जो है हार्डवर्क, लगन के साथ जो है मेहनत करना जो है स्टार्ट कीजिए, मेहनत करना शुरू कर दीजिए। जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशंस करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करोगे, आपके लिए उतने ही ज़्यादा अच्छा, आपके लिए उतने ही ज़्यादा एक बेहतर रिज़ल्ट जो है होने वाला और इसमें आपको कामयाबियाँ भी मिलने वाली हैं। और हर एक स्टूडेंट में कुछ ना कुछ कमी ज़रूर होती है। अगर आपको किसी सब्जेक्ट में आप यदि वीक हैं, चाहे वो मैथ्स हो चाहे रीजनिंग हो, आपको नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप बाकी सब्जेक्ट की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। तो प्रयास जो है लर्न, आपको लर्निंग कभी भी नहीं छोड़ना। जितना ज़्यादा आप जानोगे, पढ़ोगे, सीखोगे, आपके लिए उतने ज़्यादा बेस्ट होगा। तो अच्छे से प्रिपरेशंस करो। प्रिपरेशंस करने से, तैयारी करने से हमें कभी भी पीछे नहीं हटना। जितना ज़्यादा हमारा प्रिपरेशंस होगा, जितने ज़्यादा लगन के साथ हम तैयारी करेंगे, मेहनत करेंगे, उतने ही ज़्यादा हमें सक्सेस, उतने ही ज़्यादा हमें कामयाबियाँ जो है मिल पाएगी। तो कामयाबियाँ क्या हैं? कामयाबियाँ एक दिन में थोड़ी ना मिलती हैं। कामयाबियाँ को पाने के लिए हर एक रोज़ जो है मेहनत करना होगा। तो जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, कामयाबियाँ भी उतने ही मिल पाएगी, सक्सेस भी उतने ही मिल पाएगा। आने वाला समय आपको ही होगा, आपका ही आने वाला है। तो नए नए वैकेंसीज, नए नए अपडेट जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है। तो आप जो है अभी से मेहनत कर सकते हो, अभी से तैयारी कर सकते हो। तो जितना ज़्यादा आप तैयारी करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, आपके लिए उतना ही ज़्यादा बेनिफिट्स होगा, आपको उतने ही ज़्यादा सफलताएं, आपको उतने ही ज़्यादा सक्सेस जो है मिलने वाला। बस इसके लिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। और यदि आप एक थोड़ा सा इंतज़ार करने के लिए तैयार हैं तो डेफिनेटली आपको सक्सेस भी मिलने वाला। सक्सेस की कोई टाइम लिमिट बिल्कुल नहीं है, आपको कभी भी सक्सेस मिल सकती है। बस इसके लिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना है। सो वीडियो को शेयर ज़रूर करना और वीडियो से अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।